दोस्तों मैं YouTube पर पूरे चार साल से काम कर रहा हूं और दोस्तों मैं अक्सर आप लोगों के चैनल में चेक करता हूं, आप लोगों के चैनल में एक गलती लगभग सारे क्रिएटर के चैनल में वो गलती मिल जाता है। दोस्तों अक्सर जितने भी YouTube चैनल नया नया क्रिएट किए हैं, यानी कि न्यू न्यू क्रिएटर के चैनल में, तो मेरा जितना भी सब्सक्राइबर है एक न्यू न्यू क्रिएटर है। तो दोस्तों मैं अपने कमेंट सेक्शन से जो कि सारा चैनल को बीच बीच में ओपन करके देखता हूँ कि किसके चैनल में किस प्रकार का वीडियोस अपलोड किए जा रहे हैं, कौन अपने चैनल पर किस प्रकार से काम कर रहा है। तो मैं अक्सर सभी के चैनल में एक गलती में जो कि सभी के चैनल में वो गलती को मैं देखता हूँ। तो वो गलती क्या है दोस्तों, आप लोग अपनी यूट्यूब चैनल पर जो वीडियोस अपलोड करते हो तो आप अपने वीडियोस को जब भी क्रिएट करते हो तो सबसे पहले आप अपने टॉपिक को फाइंड करते हो। लेकिन दोस्तों मैं देखता हूँ कि आप लोग जो टॉपिक फाइंड करते हो, आप लोग अपने चैनल पर जो वीडियोस अपलोड करते हो तो आप लोग एकदम बेकार का वीडियो बनाते हो। दोस्तों आप बेकार का वीडियो कैसे बनाते हो? दोस्तों आप लोग जिस टाइप का वीडियो क्रिएट करते हो अपने चैनल पर, जो भी जिस टॉपिक पर आप वीडियो बनाते हो तो उस टाइप का वीडियो बिल्कुल भी वायरल नहीं होता है यूट्यूब पर। दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर, जैसे कि आपको पता होगा यूट्यूब जिस प्रकार से चेंज होता है तो उस प्रकार से आपको अपने वीडियोस को भी चेंज करते रहना होगा। दोस्तों अगर आपको अभी अगर यूट्यूब पर अपना वीडियोस को अगर वायरल करना है, और दोस्तों मैं आपको पहले बताता हूँ, अगर आपके चैनल में अगर जब तक आपका एक वीडियो वायरल नहीं होगा तब तक दोस्तों आप अपने यूट्यूब चैनल से पैसे नहीं कमा पाओगे। दोस्तों भले आपका एक हज़ार सब्सक्राइबर, चार हज़ार हाउस का वॉच टाइम दोनों कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन आप पैसे नहीं कमा पाओगे। अगर आपको यूट्यूब से अर्निंग करना है, इसके लिए दोस्तों आपके चैनल में कम से कम एक वीडियोस वायरल होना जरूरी है, जो कि उसी वीडियो से आपका अर्निंग भी होगा और उस वीडियो से आपका सब्सक्राइबर और वॉच टाइम दोनों मिलेगा। तो आपको वायरल करने के लिए सबसे मेन आप लोग यहाँ पे गलती क्या करते हो कि आपके चैनल में वीडियोस वायरल इसीलिए नहीं होते हैं कि आप लोग जिस टॉपिक पर वीडियोस बनाते हो, जो टॉपिक आप लोग रिसर्च करते हो, तो आपका टॉपिक ही गलत होता है। दोस्तों आप लोग क्या करते हो कि आप लोग किसी क्रिएटर को देखते हो उस टॉपिक पर वीडियो क्रिएट कर रहा है तो आप भी उस टॉपिक पर वीडियोस बना देते हो। जैसे कि आप लोग देखते हो कि मनोज भाई जैसे कि एक यूट्यूब का टिप्स के जो कि एक अपडेट, जैसे कि यूट्यूब का कोई नया अपडेट आता है तो उस पर जैसे वीडियो क्रिएट करते हैं तो आप लोग फटाफट जो कि उसी का कॉपी करने लगते हो, अपने चैनल पर उसका अपडेट दिखाने लगते हो। तो दोस्तों मैं आप लोगों से एक बात पूछना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आपसे पहले अगर मनोज भाई यूट्यूब के जो तीन जैसे कि न्यू अपडेट आया है, अब तीनों अपडेट जैसे कि मनोज भाई पहले ही सभी को बता चुका है, अब दोस्तों अगर दोबारा अपने चैनल पर अगर आप उस वीडियोस को अपलोड करते हो, यूट्यूब का थ्री अपडेट बताने वाले हो, तो आपका वीडियो कौन देखेगा? क्योंकि थ्री अपडेट तो पहले लोग देख चुके हैं, यूट्यूब का आज जो अपडेट आया वो अपडेट तो मनोज भाई बता चुके हैं, अब दोबारा अगर आप फिर से बताओगे तो उस वीडियोस को कौन देखेगा? तो आप लोग ऐसे गलती आप लोग अपने चैनल में करते हो। दोस्तों अभी अगर आपको अपने वीडियो को अगर वायरल करना है तो आपको अगर पैसा कमाना है तो आपको वायरल करना ही होगा। और आप लोग एक बात मैं बताता हूँ कि आप लोग जितने भी जैसे कि बड़े-बड़े क्रिएटर आपको दिखाई देगा यूट्यूब पर जिसका सब्सक्राइबर कम से कम पाँच दस हज़ार कंप्लीट हो चुका है, तो उसके चैनल को ओपन करके देखना, आपको हंड्रेड परसेंट वहाँ पे एक ना एक वीडियो वायरल आपको दिखेगा। इसी रीजन से दोस्तों उसके चैनल पर वो सब्सक्राइबर बेस बना है, उससे अर्निंग कर रहा है। तो आपको अगर अपने यूट्यूब चैनल से अगर कमाई करना, अर्निंग करना, तो आपको अपना एक वीडियो को वायरल करना ही होगा। और दोस्तों जब आपका एक वीडियो वायरल होता है तो आपका और भी वीडियो वायरल होना स्टार्ट हो जाता है।
तो सबसे मेन होता है कि आपको फर्स्ट वीडियो को वायरल करना है। तो कैसे वायरल कर सकते हैं, इसके लिए दोस्तों आपको टॉपिक सही फाइंड आप लोग नहीं करते हो। तो सही टॉपिक को आप कैसे फाइंड कर सकते हो, किस टॉपिक पर आप वीडियो बनाएंगे जो कि आपका वीडियो वायरल होगा, तो मैं सभी क्रिएटर को उसके टॉपिक आपको बताने वाला हूं। अगर आप टैग से हैं तो आपको टैग के लिए आपको बताऊंगा जो कि आप किस टॉपिक पर वीडियो बनाएंगे तो आपका वीडियो हंड्रेड परसेंट वायरल होगा। अगर आपका गेमिंग चैनल है तो आप किस टॉपिक पर वीडियो बनाएंगे जो कि आपका चैनल का वीडियोस वायरल होगा। तो इस प्रकार से मैं सभी के रिकॉर्डिंग में यहाँ पर आपको टॉपिक फाइंड करके बताने वाला हूँ। और आप भी इस प्रकार से टॉपिक को फाइंड करके अगर आप वीडियो क्रिएट करते हो तो हंड्रेड परसेंट आपका वीडियो वायरल होगा, कोई भी रोक नहीं सकता है। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले कल का भी यहाँ पे Winner देख सकते हैं। तो इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया हूँ एंड अपने कम्युनिटी पोस्ट में एंड अपने टेलीग्राम चैनल पर। तो जाके भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो, इनके चैनल को सपोर्ट करो। और दोस्तों अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप Winner आना चाहते हैं, अगर अपने चैनल को प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके नीचे कमेंट बॉक्स में आपको एक प्यारा सा कमेंट कर देना। उसके बाद दोस्तों अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप Winner आते हैं तो आपका चैनल का लिंक मैं एक साथ तीनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं बिल्कुल सही टॉपिक पर वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं, जो टॉपिक अभी यूट्यूब पर वायरल हो रहा है, और अगर आपके भी चैनल पर कुछ वीडियोस अगर आप वायरल करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको सही टॉपिक को फाइंड करना होगा। और सही टॉपिक आपको कहाँ से मिलेगा, आपको गूगल ट्रेंड पर नहीं जाना है। बहुत से लोग बताएगा कि गूगल ट्रेंड में जाकर आप ट्रेंडिंग टॉपिक पर वीडियोस क्रिएट करो, लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि गूगल ट्रेंड पर आपको नहीं जाना है, ट्रेंडिंग टॉपिक पर आपको वीडियोस क्रिएट नहीं करना है। तो आपको वीडियोस क्रिएट कहाँ से करना है, वो टॉपिक कहाँ से फाइंड करना होगा। दोस्तों यूट्यूब क्या होता है कि यूट्यूब पर जिस टाइम जिस टॉपिक पर वीडियोस वायरल होता है तो उस टॉपिक पर जितना लोग वीडियोस क्रिएट करेगा तो सभी का वीडियो वायरल हो जाता है। दोस्तों अभी आप मान के चल सकते हो माई फर्स्ट ब्लॉग, यूट्यूब पर जितना लोग माई फर्स्ट ब्लॉग बना रहा है तो उसमें बहुत से लोगों का वीडियो वायरल हो रहा है। तो यही यूट्यूब पर जो कि जिस टाइम जिस रूट का वीडियो वायरल होता है तो उस टाइप का वीडियो हमेशा वायरल होता है। तो आपको ये फाइंड करना होगा यूट्यूब पर अभी क्या चल रहा है, अभी कौन सा टॉपिक वायरल हो रहा है। तो ये फाइंड करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यूट्यूब पर जाना है। यूट्यूब पर आपको अपने कैटेगरी का 10 से 15 चैनल को सेलेक्ट करना होगा। 10 से 15 चैनल, उन चैनल को सेलेक्ट करना होगा जो चैनल पर दोस्तों आपको 10,000 15,000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, जिसके कुछ सब्सक्राइबर बेस हो चुके हैं। आपको अपने कैटेगरी का 10 से 15 चैनल ऐसे सेलेक्ट करना होगा जिसका सब्सक्राइबर ऑलरेडी यूट्यूब पर हो चुका है। अब दोस्तों आपको 10 से 15 चैनल सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, उसके चैनल को ओपन करना है। उन सबके चैनल को आपको ओपन करके देखना है, जो कि उसके चैनल को ओपन करने के बाद उसके मोस्ट पॉपुलर वीडियो आपको निकालना है। अब दोस्तों मोस्ट पॉपुलर वीडियो निकालने के बाद आपको देखना है जो कि अभी उसके चैनल पर कौन सा वीडियो वायरल हुए हैं।
उसके चैनल पर कौन सा वीडियो वायरल हुआ है, जो कि अभी जितने जल्दी हो सके उसके चैनल पर कौन सा वीडियो वायरल हुआ है और उसका सबसे मोस्ट पॉपुलर वीडियो कौन सा है। तो इस प्रकार से आपको देखना है कि उनके चैनल पर कौन कौन सा वीडियो वायरल हुआ है, तो उसके चैनल पर जिस जिस टॉपिक पर वीडियो वायरल हुआ है तो आपको भी अपने चैनल पर उसी टॉपिक पर वीडियोस क्रिएट करना है। दोस्तों आपने 10 चैनल को सिलेक्ट किया, पहले चैनल पर देखा आपने जो कि 5 वीडियो वायरल हो चुका है, जो कि 5 टॉपिक पर वीडियो वो कोई वायरल हो चुका है। अब दोस्तों सेकंड चैनल पर भी गया तो सेकंड चैनल पर भी आपको 2 वीडियो वायरल वहाँ पर दिख रहा है। अब दोस्तों अगर थर्ड चैनल पर गए तो वहाँ पर भी आपको कुछ वीडियोस वायरल मिल रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप 15 चैनल पर आपको कम से कम 50 से 60 वीडियोस ऐसा मिल जाएगा जो कि वहाँ पर वायरल हो चुके हैं उन सब टॉपिक। तो आपको क्या करना है, उन्हीं सब टॉपिक पर आपको वीडियोस क्रिएट करना है। और दोस्तों मैं लिख कर आपको दे सकता हूं कि अगर आप उन सब टॉपिक पर अगर वीडियोस क्रिएट करते हैं दोबारा यूट्यूब पर तो 100% आपका भी वीडियो वायरल होगा। बस आपका वीडियो सही होना चाहिए, आप अपना टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन एंड अपना थंबनेल पर अच्छे से काम करो, आपका 100% वायरल होगा। क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पर वही सब वीडियो वायरल हो रहा है, वही एक सर्चेबल टॉपिक है। यूट्यूब पर सर्च किए जाते हैं उस टॉपिक को, अगर आपको नहीं पता है तो वो उसके वीडियो से पता कर सकते हो, उसके चैनल से पता कर सकते हो। जब उसके चैनल पर वायरल हो सकता है तो आपके चैनल पर क्यों नहीं वायरल हो सकता है। तो इस प्रकार से पर्सनली मैं भी अपने टॉपिक को फाइंड किया करता था कभी, तो इस प्रकार से आप भी कर सकते हो। और 100% मैं लिख कर दे सकता हूँ कि अगर इस प्रकार से आप टॉपिक फाइंड करते हो, रिसर्च करते हो और वीडियोस क्रिएट करते हो तो आपका वीडियो भी 100% वायरल होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियोस पसंद आया तो वीडियोस को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए मैं मिलता हूं आपको फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।